क्या आपने गभी सोचा है कि अमेर के डॉलर पर ये अजीब आकृतियां क्यों बनी होती हैं? कमाल है ना कि दुनिया की सबसे मजबूत करंसी होने के बावजूद कम ही लोग इस पर ध्यान देते हैं। आज हम आपको इन आकृतियों के बारे में गहराई से बताएंगे। अपने नोट निकालिए और मेरे पास भेज दीजिए। मेरा मतलब है कि मेरे साथ-साथ ध्यान से देखते चलिए। चलिए एक डॉलर के नोट से शुरुआत करते हैं जिसके आगे की ओर बने सिंबल्स डॉलर के दूसरे नोटों पर भी बने होते हैं। वैसे तो ये जाहिर है पर बता दें कि ये यूएस के ट्रेजरर का दस्तखत है और ये ट्रेजरी के सचेव या सेकेटरी का। ये निशान बताता है कि डॉलर का ये डिजाइन किस सन में बनाया गया था और उसके जस्ट उपर बनी ट्रेजरी विभाग की मोहर बताती है कि नोट असली है। और से देखने पर आपको नियाय की ओर इशारा करने वाला तराजू, भरोसे का प्रतीक एक चाबी और तेरा सितारों वाला एक उल्टा वी या शेवरॉन ये नंबर तेरा तो बार बार आएगा जिसके बारे में आगे बात होगी। इस मोहर के जस्ट उपर राजधानी का नाम और उसके उपर नोट का अनोखा सीरियल नंबर है। ये नंबर नोट के पीछे भी होता है और इसके आगे एक अकशर लिखा होता है। आप में से पैनी निगाह वालों ने नोटिस किया होगा कि ये अकशर उपर वाली मोहर में भी होता है। असल में ये फेडरल रिजर्व की मोहर है जिससे आप ये पता लगा सकते हैं कि कौन से फेडरल रिजर्व बैंक ने इस नोट को छापा है। मोहर के नीचे वाली लिखावट देखिए। बीच में लिखे अकशर से पता लगाईए या नोट पर विखरे हुए नमबर से जैसा कि या दिखाया गया है। ये अकशर और नमबर अलग-अलग लोकेशन्स बताते हैं। पॉज करके याद कर लीजे। क्या पता कल को कोई पूछ ले। ठीक उपर है ओबलिगेशन क्लॉज या बाधिता उपबंध और बीच में है पहले रास्पती जॉर्ज वाशिंग्टन। ये तस्वीर 1976 में गिलबर्ट स्ट्वर्ट द्वारा बनाई गए उनके चित्र सिल ली गई है। प्राचीन युनान के तरज पर वे वाशिंग्टन के इर्ध गिर्ध भी लॉरेल की पत्तियां हैं जिन में कलिया लगी हुई है। यानि अमेरिका का अभी पूरी तरह से फलना भूलना बागी है। अंत में आते हैं ये नंबर्स और लेटर्स। बाए वाले को नोट पॉजिशन आइडेंटिफायर कहते हैं जो बताता है कि नोट को प्लेट पर किस तरह प्रिंट किया गया था। दाई और है फेस प्लेट नंबर जो नोट छापन प्लेट का नंबर पताता है। ये थी कुछ स्टेंडर्ड मार्किंग्स जो दूसरी नोटों पर भी होती हैं पर बीच में दूसरा जित्र होता है जैसे 5 की नोट पर लिंकन या 100 की नोट पे फ्रैंकलिन इनकी पोजिशन भी थोड़ी थोड़ी अलग होती है पर मोटे तोर पर डॉलर का सामने वाला हिस्सा इन ही चिन्हों पर आधारित होता है। नोट का पिछला हिस्सा इस नए रास्ट की विचार धारा पताता है जिसे रास्ट निर्माताओं ने आजादी के बाद अपनाया था। बीच में हैं 1956 में अपनाया गया यूएस का आधर शवाक्य। In God We Trust या हमें परमेश्वर पर भरोसा है। दोनों तरफ दिखाई देने वाले ये गोले असल में दो हाफ हैं जो मिलकर The Great Seal बनाते हैं। दो हिस्से क्यों? क्योंकि उस जमाने में आधिकारिक कागजातों पर एक डोरी से patent seal लटकाई जाती थी। ये एक मोम की डिस्क होती थ जिसके दोनों तरफ आकृतियां बनी होती थी। इन आकृतियों की डिटिल्स को लेकर काफी विवाद है। और हो सकता है मैं जो बताने जा रहा हूँ आप उससे सहमत ना होूँ। चलिए इस बोल्ड इगल से शुरुआत करते हैं। आपने गौर किया होगा कि ये इगल प कई से मिलकर एक लिखा हुआ है। इसके सिर पर बादलों से फूटता एक तारों का जुर्मुठ है जिसे गलोरी कहते हैं। इसका मतलब है कि इस नए रास्ट का नेत्रत्व इश्वर के हाथों में है। उस इगल ने अपने पंजों में तीर और जैतून की डालियां भी पक संध है। चली आप थोड़ा और विवादास्पत मुहर की बात करते हैं। पिरामिट, ताकत और जुझारूपन का प्रतीक हैं। इसमें एक आँख भी है जिसे आई औफ प्रविडिंस कहते हैं। ये इशारा करती है कि इश्वर की नजर हम पर है। इतिहास के हर दौर में आँख को इश्वर के प्रतीक की रूप में इस्तिमाल किया गया है। इसलिए कम ही उम्मीद है कि ये किसी गुप्त समूह के प्रभुत्य की निशानी है। पिरामिट का कैप बेश से अलग रखा गया है जिसका मतलब है कि अभी रास्ट्र निर्मान का बहुत काम बाकी इसके पीछे एक उक्ता हुआ सूरज जो नए रास्ट्र की शुरुवात की तरफ इशारा करता है। सूरज की किर्णों की परशाई पश्चिम की ओर है क्यूंकि उस समय उस दिशा में बहुत सारी अंचुई भूमी थी। उपर वाले आदर्श वाक्य का मतलब है हमारे कार पर रोमन संख्याओं में लिखी हुई है। आप सोच रहे होंगे कि इन आदर्श वाक्यों को आखिर क्यों अपनाया गया और हमने कुछ चीजें छोड़ क्यों दी। बताते हैं। याद है नंबर 13 के बारे में मैंने क्या कहा था। मैं सच बोल रहा था कि ये बहुत ही महत पूर्ण है। आदर्श वाक में 13 अक्षर हैं। पिरामेड में 13 सीधियां हैं। यहां नीचे 13 डिजिट हैं। और सील के दोनों तरफ से 13 मोतियां निकल रही हैं। रिबन के आदर्श वाक में भी 13 अक्षर हैं। चील ने 13 तीर पकड़ रखी हैं। और जैतून की डाली मे तेरा पत्तियां और तेरा फल हैं धाल में तेरा लेटी हुई धारियां और तेरा खड़े डंडे हैं चील के सिर के ऊपर तेरा तारे हैं और सब में वाव फैक्ट्स के तेरा लोगो चलिए माना भई वो लास्ट वाला जूट था राष्ट निर्माताओं के लिए नंबर 13 इसलिए खास था क्यूंकि वे 13 कॉल्मिनीज का प्रतीक हैं खेर, कॉंस्परेसी थियोरी के शौकीनों को जो सबसे ज़्यादा भाता है वो है ये उल्लू या मकडी का निशान कहते हैं कि उल्लू इलुमिनाती का निशान है और मकडी तो जालेदार बैग्राउंड में बिलकुल फिट बैठती है दोनों ही ममकिन है पर अफसोस कि इसका एक बेहतर एक्स्प्रेनेशन भी है नीचे से जाल का एक टुकड़ा उठा कर इस पर रखने से साफ हो जाता है कि ये फीचर जान बूचकर नहीं बनाये गया एक डॉलर की नोट पर इस से जादा कुछ नहीं होता पर दूसरे नोटों का क्या और हमने कुछ डिजाइन फीचर छोड़ क्यों दिये क्योंकि उन में कुछ खास नहीं फिर भी जानना चाहते हैं नीचे कॉमेंट्स में हमें जरूर बताएं